दोस्तों, आज मैं आप सभी को एक ऐसे jewellery startup की case study बताऊंगा जो आज India का fastest growing jewellery e commerce brand है। 2019 में इन्होंने अपनी खुद की वेबसाइट लॉन्च की और सिर्फ तीन सालों के अंदर 200 करोड़ का रेवेन्यू जनरेट कर लिया। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं लक्षित सेठिया, आप देख रहे हैं Social Seller Academy. इस वीडियो में हम GIVA की कंप्लीट case study कवर करेंगे। हम जानेंगे कि GIVA का पूरा business model क्या है, किस तरीके से उन्होंने अपने बिजनेस को शुरू किया, किस तरीके से वो बिजनेस को ग्रो कर रहे हैं, किस तरीके की उनकी मार्केटिंग स्ट्रेटेजी है और मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, किस तरीके से आप GIVA की इस case study से सीख के अपने खुद का एक jewellery ecommerce brand launch कर सकते हैं। तो दोस्तों, जो कोई भी अपने खुद का jewellery का ऑनलाइन बिजनेस चालू करने वाला है, उन सभी के लिए ये वीडियो बहुत ही ज्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। वीडियो को एंड तक के देखना, कहीं पे भी स्किप मत करना। अब कई लोगों को नहीं पता होगा तो बता दूं, Giva online sterling silver jewellery sell करता है। एकदम सिंपल सी इनकी वेबसाइट है, कंप्लीट सेल्स इनकी ऑनलाइन होती है और अभी अभी ये खुद की अपनी ऑफलाइन स्टोर्स भी खोल रहे हैं। तो आइए दोस्तों जानते हैं कि किस तरीके से GIVA ने अपने इस बिजनेस को स्टार्ट किया। GIVA के तीन फाउंडर्स हैं, ईशेंद्र अग्रवाल, निकिता प्रसाद और सचिन शेट्टी। ईशेंद्र अग्रवाल जो कि GIVA के सीईओ है, वो आईआईटी कानपुर के पास आउट है। पहले भी इन्होंने एक startup किया हुआ है और उसके बाद एक कंसल्टेंसी फर्म में इन्होंने जॉब भी की हुई है। तो इनकी शुरू से ही बिजनेस में काफी अच्छी ग्रिप है और तो और इनका फैमिली बैकग्राउंड भी jewellery business का है। तो बेसिकली इन्होंने जब स्टार्ट किया था तो फैमिली बिजनेस का बहुत अच्छा बेस इनको मिला था। वहीं निकिता प्रसाद एक jewellery डिजाइनर है, उन्होंने निफ्ट से अपनी एजुकेशन कंप्लीट की है और सचिन शेट्टी एक इन्वेस्टमेंट एसोसिएट है जिन्होंने फंडिंग में काफी ज्यादा हेल्प की है। तो जब आप इन तीनों फाउंडर्स का कॉम्बिनेशन देखोगे तो ये किसी भी startup को चालू करने के लिए काफी आइडियल है। एक पर्सन है जो बिजनेस में एक्सपर्टीज रखता है, एक पर्सन है जो प्रोडक्ट डिजाइनिंग पे एक्सपर्टीज रखता है और एक पर्सन है जो फंडिंग में एक्सपर्टीज रखता है। पता है आजकल के लोग ना फैमिली बिजनेस के अंदर नहीं जाना चाहते, उनको बहुत ट्रेडिशनल सा लगता है, लेकिन स्मार्ट लोग फैमिली बिजनेस को अपना बेस बना के स्केल करने में ज्यादा फोकस करते हैं। और यही कुछ GIVA ने अपने इनिशियल डेज में किया। पहले इन्होंने अपने फैमिली बिजनेस को एज अ बेस बना के वर्क करना शुरू किया और उसके बाद उस बिजनेस को मॉडर्नाइज करते गए, ऑनलाइन स्केल करते गए। आपको पता है इनिशियली इन्होंने सिर्फ 10 लाख रुपए का इन्वेस्ट करके बिजनेस को चालू किया था 2019 में और उसके बाद धीरे धीरे स्केल करते करते छह लाख पचहत्तर हजार डॉलर से ज़्यादा की फंडिंग अभी तक के रेस कर चुके हैं। मैं आपको सीधा इनकी रेवेन्यू के बारे में बताता हूँ। 2019 में जब इन्होंने स्टार्ट किया था 10 लाख रुपए लगा के, तो पहले साल की रेवेन्यू थी 3 करोड़ रुपए, दूसरे साल की रेवेन्यू थी 27 करोड़ रुपए और 2021 और 22 की जो इनकी रेवेन्यू है वो है 100 करोड़ रुपए। आप इनकी ग्रोथ देख रहे हो, 3 करोड़ से 27 करोड़, 27 करोड़ से डायरेक्टली 100 करोड़। अब सबसे चौंका देने वाली बात तो ये है कि ये अभी हर महीने 35,000 से ज्यादा पार्सल्स डिलीवर करते हैं। तो आखिर ये सवाल दिमाग में आता ही है कि आखिर उन्होंने ऐसा क्या किया जिससे उनका बिजनेस इतनी तेजी से ग्रो हुआ। आइए जानते हैं इनके business model के बारे में। जब इन्होंने मार्केट में अपने प्रोडक्ट को लॉन्च किया था तो ऑलरेडी इनके बहुत सारे कॉम्पिटिशन थे और बड़े-बड़े कॉम्पिटिटर्स थे, जैसे कि ब्लू स्टोन, कैरेट लेन, मेलोरा जैसी बड़ी-बड़ी कंपनी ऑलरेडी India में थी। इन्होंने शुरू में एक चीज नोटिस किया कि यूएस में ऑन एन एवरेज एक लेडी jewellery में 9000 से 10000 रुपए स्पेंड करती है ऑन एन एवरेज। और वहीं India में ये एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा था। इसके दो कारण थे, क्योंकि India का ट्रेडिशन और कल्चर ऐसा है कि लोग jewellery लेना पसंद करते हैं, स्पेशली सोने की jewellery लेना पसंद करते हैं। और दूसरा सबसे बड़ा ये रीज़न था कि सोना एक एसेट होता है, सोना लाइबिलिटी नहीं होता। तो अगर जो भी आप jewellery खरीदते हो वो एक समय के बाद आपको प्रॉफिट दे के ही जाती है। सोना का रेट समय के साथ बढ़ता ही है, तो लोग इन्वेस्टिंग के लिए भी jewellery खरीदते हैं। और वहीं जब हम दूसरी तरफ India का मार्केट देखें तो India में दो तरीके की jewellery चलती है। एक होती है प्योर गोल्ड की jewellery और दूसरी होती है आर्टिफिशियल jewellery. गोल्ड की jewellery को ऑनलाइन सेल नहीं किया जा सकता क्योंकि ऑफकोर्स वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होती है, ऑनलाइन शिप करना बहुत ज़्यादा रिस्की हो जाता है। और आर्टिफिशियल jewellery में ऑलरेडी मार्केट में बहुत ज़्यादा कंपटीशन है और कुछ यूनिक लाना अपने आप में एक चैलेंज था। तो ये दोनों प्रोडक्ट के बीच का जो गैप था उसी को ही GIVA ने अपने खुद का यूएसपी बनाया, यानी यूनिक सेलिंग प्रपोजिशन बनाया। उन्होंने मार्केट में लॉन्च की स्टर्लिंग silver jewellery, जो कि एक एसेट भी होती थी जिसको लोग एक इन्वेस्टमेंट पर्पज से भी खरीद सकते हैं और वो खुद ही उस चीज़ को प्रॉपरली डिज़ाइन करते हैं, हाई क्वालिटी की बनाते हैं, जो कि एक आर्टिफिशियल jewellery से बेटर होती है क्योंकि वो सिल्वर होता है और गोल्ड jewellery से सस्ती होती है, तो ऑनलाइन शिपिंग भी किया जा सकता है। कुल मिला के silver jewellery एक ऐसा प्रोडक्ट है जिसको प्रॉफिटेबली ecommerce में सेल किया जा सकता है और इसके बहुत सारे रीजन भी है। सबसे पहला पॉइंट कि सिल्वर एक एसेट हो जाता है तो इसकी जो ऑनलाइन सेलिंग है ये काफ़ी ईजी हो जाती है। silver jewellery को मोल्ड करना बहुत इजी हो जाता है, तो उसके बहुत सारे डिजाइन्स बनाना काफ़ी ज़्यादा इजी हो जाता है। तीसरा सबसे बड़ा पॉइंट कि किसी भी jewellery business में सबसे ज़्यादा एक्सपेंस आता है इन्वेंट्री रखने में, और वहीं silver jewellery की इन्वेंट्री एक्चुअल में काफ़ी सस्ती पड़ती है। इनफैक्ट silver jewellery की केस में सेलर को कोई डेड स्टॉक नहीं बचता, जो भी स्टॉक अगर बिक नहीं रहे तो उसको गला के वापस नया प्रोडक्ट बनाया जा सकता है। अब अगर नॉर्मली देखेंगे तो प्रोडक्ट का साइज छोटा है, शिपिंग ईजी हो जाती है और प्रोडक्ट अफोर्डेबल है। इन सारी चीज़ों से जो silver jewellery है वो एक बहुत अच्छा प्रोडक्ट बन जाती है ऑनलाइन सेल करने के लिए। और यहाँ पे हमको बहुत स्मार्ट चीज़ पता चलती है कि GIVA का प्रोडक्ट सिलेक्शन बहुत ज़्यादा स्मार्ट था। और दूसरी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ GIVA की वेबसाइट। आप GIVA की वेबसाइट देखेंगे तो आपको बहुत सिंपल वेबसाइट दिखेगी इनकी, कोई बहुत ज़्यादा डिज़ाइनिंग नहीं है, एकदम सिंपली आपको इनका कैटलॉग दिख जाएगा, सारी कैटेगरीज दिख जाएगी। आपको पता है इनकी वेबसाइट पूरी की पूरी शॉपिफाई पे बनी हुई है। ज़्यादातर बड़े स्टार्टअप्स अपनी खुद की वेबसाइट क्रिएट करते हैं, बहुत पैसा इन्वेस्ट करते हैं टेक्नोलॉजी बिल्ड करने में, लेकिन इन्होंने सिंपली अपनी वेबसाइट शॉपिफाई से ही बना ली है। आपको पता है आप GIVA के जैसी सेम ऐसी वेबसाइट को शॉपिफाई पे सिर्फ दो दिन पे ही बना सकते हैं, एग्जैक्टली सेम। अब पता है सेल करने के लिए खाली ये अपनी वेबसाइट पे ही सेल नहीं करते, ये अमेजन पे भी सेल करते हैं, फ्लिपकार्ट पे भी सेल करते हैं, मिंत्रा में भी सेल करते हैं और नायका में भी सेल करते हैं। इसके अलावा अब ये अपना चार ऑफलाइन स्टोर भी अपना लॉन्च कर चुके हैं बैंगलोर में। तो आप देख रहे हो ये बहुत स्मार्टली अपने business model को online ecommerce business model से शिफ्ट करके ओमनी कॉमर्स business model पे कन्वर्ट कर रहे हैं। ओमनी कॉमर्स मतलब होता है आप ऑनलाइन भी सेल कर रहे हो, ऑफलाइन भी सेल कर रहे हो। जैसे नायका ने इनिशियली अपने बिजनेस को ऑनलाइन ग्रो किया और उसके बाद वो ऑफलाइन स्टोर्स खोलते गए, वैसे ही GIVA भी ऑनलाइन प्रेजेंस बढ़ाने के बाद, अपना startup क्रिएट करने के बाद, फंड रेज करने के बाद अब अपना खुद का ऑफलाइन स्टोर्स क्रिएट कर रहा है। और देखना कुछ समय बाद India में हर एक शहर में GIVA का खुद का एक आउटलेट होगा। अब सेम स्ट्रेटेजी लेंसकार्ट ने भी अपनाई, सेम स्ट्रेटेजी नायका ने भी अपनाई। बेसिकली ये मॉडल प्रॉफिटेबल है। तो अब हम समझ गए कि बेसिकली इनका business model कैसा है और क्या ये फ्यूचर में करने वाले हैं।
अब हम समझते हैं कि आखिर इनकी क्या मार्केटिंग स्ट्रेटेजी है जिसके कारण ये तेज़ी से वायरल हो रहे हैं। जो इनकी सबसे प्राइम मार्केटिंग स्ट्रेटेजी है वो है इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग। इन्होंने अनुष्का शर्मा को as a brand ambassador hire किया और आप देख सकते हैं इनके सोशल मीडिया पे, इनकी वेबसाइट पे हर जगह ये अनुष्का शर्मा के नाम से ही अपनी खुद की मार्केटिंग कर रहे हैं। तो जितनी ट्रस्ट वैल्यू अनुष्का शर्मा की है, जितना फ़ैन बेस अनुष्का शर्मा का है, वो अपने पास लेके आ रहे हैं और उसको इवेंचुअली अपना कस्टमर बना रहे हैं। आप देखेंगे अगर इनकी वेबसाइट में तो अनुष्का शर्मा के नाम से कैटेगरी भी बना हुआ है। तो इसको बोलते हैं एक इन्फ्लुएंसर का या एक सेलिब्रिटी का पूरा का पूरा ट्रस्ट वैल्यू अपने बिजनेस पे लेना, और वो ये बहुत बखूबी अच्छे तरीके से कर रहे हैं। अब ज़्यादातर बिजनेस वाले क्या करते हैं, बहुत सारे इन्फ्लुएंसर्स को रखते हैं, लेकिन इन्होंने सिर्फ एक इन्फ्लुएंसर के ऊपर कॉन्सेंट्रेट किया, सिर्फ उन्हीं के ही नाम से मार्केटिंग करते हैं और सिर्फ उन्हीं के ही साथ अपने ब्रांड को एसोसिएट करके रखे हुए हैं। ये इनकी सबसे बड़ी स्ट्रेटेजी है और ये लॉन्ग टर्म स्ट्रेटेजी है। अब आपको पता है इन्फ्लुएंसर के नाम से एक ट्रस्ट वैल्यू तो बढ़ जाती है और कहीं ना कहीं ट्रैफिक भी इंक्रीज होती है, तो जो भी ट्रैफिक इनकी वेबसाइट पे आती है ये फेसबुक में उनको रीटारगेटिंग करते हैं। बेसिकली परफॉर्मेंस मार्केटिंग इस चीज़ को बोलते हैं, एक मार्केटिंग स्ट्रेटेजी है Digital Marketing में, जिसमें बेसिकली जो भी आपकी वेबसाइट पे एक बार आता है आप उसको बार बार ट्रैक करते हो, उनको अपना प्रोडक्ट दिखाते हो, जब तक कि उनको सोशल मीडिया में अपना प्रोडक्ट दिखाते हो तब तक कि वो खरीद नहीं लेते। तो सबसे इंपॉर्टेंट प्लेटफॉर्म इनके लिए इंस्टाग्राम है। एक बार जब आप इनकी वेबसाइट पे जाओगे तो आपको वापस इंस्टाग्राम में इनकी बार बार एड्स दिखना शुरू हो जाएगी, और पता है लड़कियों को उनके मनपसंद के प्रोडक्ट्स जब बार बार इंस्टाग्राम पे देखते हैं तो वो खरीद ही लेती है। तो इस तरीके से इनकी पूरी मार्केटिंग वर्क हो रही है। और अभी अभी ये मीडिया पार्टनरशिप्स करना भी शुरू कर दिए। अभी अभी देखिए आप तापसी पन्नू की एक नई मूवी आ रही है शाबाश मिथु, उनके साथ भी ये ऑफिशियल jewellery पार्टनर है। तो इस तरीके से अपनी मार्केटिंग स्ट्रेटेजी बना के रखे हैं। सबसे पहले इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग करते हैं और उसके बाद परफॉर्मेंस मार्केटिंग करते हैं जब तक कि वो कस्टमर ना बन जाए। अब दोस्तों हम इस वीडियो को सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन में है जहां मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप GIVA के जैसे अपनी खुद की ब्रांड्स बना सकते हैं। मैं आपको पांच स्टेप का प्रोसेस बताऊंगा जिसको फॉलो करेंगे तो आप भी अपनी खुद की ecommerce ब्रांड बना सकते हैं। सबसे पहले आप अपने ecommerce business के लिए ऐसा प्रोडक्ट चूज करो जो कि आपके कस्टमर के लिए एक एसेट हो। देखिए GIVA ने ऐसा प्रोडक्ट चूज किया जो कि एक एसेट है। जब भी हम सिल्वर बोलते हैं तो उसकी वैल्यू बढ़ती है। वैसे ही आप भी एक ऐसा प्रोडक्ट चूज करो जिसकी वैल्यू हो सकता है इन फ्यूचर पे इंक्रीज होए। बहुत टफ है ऐसा प्रोडक्ट फाइंड करना, लेकिन अगर आप फाइंड करते हो तो आप बहुत सक्सेसफुल ecommerce business बना सकते हो। सेकंड सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, प्रोडक्ट ऐसा ही रखो जिसमें आपको प्रोडक्ट की क्वालिटी का और प्रोडक्ट की डिजाइनिंग का आपका कंट्रोल हो। अब बहुत सारे लोग अपने होलसेलर से ले लेते हैं प्रोडक्ट, अपने इंपोर्टर से ले लेते हैं, कोई मैन्युफैक्चरर से ले लेते हैं, लेकिन उनके पास ना कंट्रोल नहीं होता डिजाइनिंग का। जब तक कि आप कस्टमर के हिसाब से डिजाइनिंग में चेंजेस नहीं करते हो या फिर क्वालिटी पे चेंजेस नहीं करते हो, आप एक प्रोडक्ट को बहुत अच्छा नहीं बना सकते कि वो ऑर्गेनिकली ही ग्रो हो। तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, बहुत सारे लोग जब भी ecommerce बनाने जाते हैं तो बहुत ज़्यादा पैसा खर्चा करते हैं खाली वेबसाइट बनाने के लिए, Ecommerce business चालू करने के लिए वेबसाइट की कोई ज़रूरत नहीं है। अब व्हाट्सएप एपीआई आ गया है, आप व्हाट्सएप एपीआई पे भी हज़ारों कस्टमर्स के साथ डील कर सकते हैं, उनके साथ इंटरेक्ट कर सकते हैं, उनको बेसिकली प्रोडक्ट सेल कर सकते हैं, व्हाट्सएप पे ही कैटलॉग बना सकते हैं। आप बहुत सारी चीज़ें व्हाट्सएप एपीआई पे कर सकते हो। सो बिजनेस स्टार्ट करने के लिए आप व्हाट्सएप से बिजनेस स्टार्ट कर सकते हो, व्हाट्सएप बिजनेस एपीआई से आप बिजनेस को स्केल कर सकते हो, और जब उससे ऊपर जाओ तो आप Social Commerce अपनी वेबसाइट बना सकते हो। Social Commerce website कुछ इस तरीके की वेबसाइट होती है जिससे कस्टमर आपकी वेबसाइट पे आता है और वो व्हाट्सएप से ही आपको कनेक्ट होता है। तो वो कैटलॉग आपकी वेबसाइट पे देख लेता है, आपके बिजनेस के बारे में पूरी वेबसाइट पे देख लेता है। आप उस वेबसाइट को लेके Digital Marketing कर सकते हो, लेकिन अल्टीमेटली जो सेल होती है वो व्हाट्सएप से होती है इंटरेक्शन करने के बाद। यूजुअली जब आप किसी कस्टमर के साथ इंटरेक्ट करते हो तो सेल्स भी ईजी होती है और आपको पता भी चल पाता है कि आखिर कस्टमर्स की एग्जैक्ट डिमांड क्या है। अगर आपको अपनी खुद की कुछ ऐसी Social Commerce website बनाना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन पे है, आप हमारी वेबसाइट से जाके फ्री ऑफ कॉस्ट अपनी खुद की Social Commerce website बना सकते हैं। और एक बार जब आपका बिजनेस चलने लग जाए, आपका प्रोडक्ट सेट हो जाए, तो फिर आप शॉपिफाई पे अपनी खुद की Ecommerce website बना सकते हैं। चौथा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, मार्केटिंग के लिए ज़्यादातर लोगों को कंफ्यूजन होती है कि कैसे हम ट्रस्ट गेन करें, किस तरीके से हम स्केल करें, कैसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को वेबसाइट पे लेके आए। एम ये नहीं होता कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग को वेबसाइट पे लेके आना, एम ये होना चाहिए कि हम ट्रस्ट किस तरीके से गेन करें, ऐसे कौन से इन्फ्लुएंसर के साथ कनेक्ट हुए जिनसे हमारा ट्रस्ट लेवल बढ़े। जब आपका ट्रस्ट बढ़ता है तो ऑटोमेटिकली जो लोग आपकी वेबसाइट पे आते हैं वो कन्वर्ट होते हैं। आपका एम सेल्स लाना है, आपका एम ये नहीं है कि आप हज़ारों लोगों को अपनी वेबसाइट पे लेके आओ। हज़ारों लोगों को अपनी वेबसाइट पे लेके आने से सेल्स नहीं होती, ट्रस्ट जनरेट करने से सेल्स होती है। और एक बार आपके पास ट्रस्ट आ गई तो उसके बाद आप बहुत सारी ट्रैफिक लेके आओ, वो इजीली आप पेड मार्केटिंग के थ्रू इंस्टाग्राम फेसबुक को पैसा दे के आप इजीली कर सकते हो। अब दोस्तों पांचवा और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जिसको मैं चाहूंगा कि आप बहुत ध्यान से सुने, Ecommerce business ऐसा बिजनेस नहीं है जिसको आप बिना कुछ इन्वेस्टमेंट के चालू कर सकते हैं। आपको समय का इन्वेस्टमेंट तो करना ही पड़ेगा, बट आपको स्केल करने के लिए पैसे का भी इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। तो पैसे के लिए आपको बहुत ओपन रहना पड़ेगा। जितना ज़्यादा आप इन्वेस्ट करेंगे उतना ज़्यादा आपका समय बचेगा और उतना पोटेंशियल आपका बढ़ जाएगा फ्यूचर में इन्वेस्टमेंट रेज करने का। तो इन्होंने पहले ही साल में 10 लाख रुपए बिजनेस में इन्वेस्ट किया, business model रेडी किया और उसके बाद फंड रेज करते गए। तो पता है फ्यूचर में इन्वेस्टमेंट करने के लिए प्रेजेंट में इन्वेस्टिंग की कैपेसिटी होनी चाहिए। तो हमेशा इनिशियली Ecommerce business में इन्वेस्ट करने के लिए ओपन रहिए, पैसा अच्छे से खर्चा कीजिए, बिजनेस बढ़ेगा। बिजनेस जब बढ़ेगा तो आपको ज़्यादा पैसा ला के देगा। पता है जो कंजर्वेटिव माइंडसेट वाले होते हैं उनको Ecommerce business ग्रो करने में बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है। तो अब दोस्तों हम इस वीडियो के कंक्लूजन वाले पार्ट में पहुंच चुके हैं और वो ये है कि अकॉर्डिंग टू IBEF gold और सिल्वर का मार्केट 2027 तक के 8.34% के रेट से बढ़ेगा।
मतलब इतनी तेजी से मार्केट ग्रो होगा और अकॉर्डिंग टू रिपोर्ट्स ये जो मार्केट है ये 2027 तक के 120 बिलियन डॉलर का मार्केट बन जाएगा। इतना बड़ा मार्केट है कि giva जैसे हजारों ब्रांड्स भी आ गए फिर भी आप सस्टेन कर पाओगे। jewellery business में ही बहुत सारे ऐसे सेगमेंट्स हैं जो अभी भी अनएक्सप्लोर्ड है, जिसको अभी भी लोगों ने ऑफलाइन बिजनेस से ऑनलाइन तक के नहीं लेके आए। आप अगर लाते हैं और इस वीडियो से कुछ सीख के अप्लाई करते हैं तो हो सकता है giva जैसी ब्रांड आप भी अपनी खुद की चालू कर पाएं। I hope दोस्तों आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको भी अपना ecommerce business चालू करने के लिए सर्विसेज चाहिए तो आप हमको इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारी टीम आप सभी को ऐसी ecommerce की सर्विसेज प्रोवाइड कर सकती है जिससे आप भी अपने खुद का ब्रांड इजीली लॉन्च कर पाएंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, अगर कोई भी डाउट है तो कमेंट कर सकते हो, और हाँ, अगर पहली बार देख रहे हो तो प्लीज़ Social Seller Academy को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं अगले वीडियो में।